Hi everyone, welcome back to the channel Fayeem vlogs. साथियों, ये ब्लॉग्स आप जो देख रहे हैं बहुत ही खतरनाक ब्लॉग्स है और ऑनर का जो दर्द है वो बहुत ही ज़्यादा पेनफुल है। इस लॉट में जो बकरियां देख रहे हैं लगभग पंद्रह से बीस बकरियां थी ऑलरेडी, लेकिन सात से आठ बकरियां इनके साथियों दम तोड़ चुकी हैं। बीमारी का नाम है पीपीआर। तो सबसे पहले हमें सावधान और सतर्क होना चाहिए, चाहे आपके पास कितनी ही नॉलेज हो, अगर आप किसी भी चीज़ के लिए तैयार न हो, नहीं होंगे प्रॉपर या उसके लिए तैयारी नहीं करेंगे तो साथियों आप फेल हो जाएंगे। ऐसे ही इन ऑनर के साथ हुआ है। ये साथियों बकरियां जो हैं बीमार हुई थी, इनकी सात से आठ बकरियां, मुंह में हल्के हल्के छाले बने थे। उनको शुरुआत में फीवर आया, चारा हल्का फुल्का खा रही थी, लेकिन साथियों चारा खाना नहीं छोड़ा। ऑनर ने समझा कि बकरियां ठीक हैं, अभी चारा खा रही हैं, इनका साथियों देसी इलाज करके इनको ठीक किया जा सकता है, ऑनर का कहना ये था। लेकिन जैसे ही साथियों वो अपनी स्टेज पर गई तो साथियों जहाँ पर मैं इस इलाके में हूँ, जिस गांव में हूँ, यहाँ पर कोई साथियों ऐसा फ़िलहाल डॉक्टर नहीं है। एक लोकल डॉक्टर नहीं साथियों इनकी कंडीशनों को देखकर बोला कि इनका कोई प्रॉपर इलाज नहीं है, इनका कोई इलाज नहीं है, ये अपने आप ही ठीक हो जाएंगे वरना इनकी डेथ हो सकती है। बिल्कुल सही बात है, इनका कोई प्रॉपर इलाज नहीं है, लेकिन अगर हम इनका इलाज नहीं करेंगे तो साथियों ये दम तोड़ देंगे। हमें कुछ ना कुछ हद तक पहलू अपनाना है, इनको एंटीबायोटिक्स, एंटीपायरेटिक और साथियों इन्फेक्शन के लिए मेडिसिन ज़रूर करनी है, क्योंकि कुछ परसेंट तक साथियों पीपीआर में बकरियां ठीक हो सकती हैं। लेकिन इसका सही इलाज है साथियों वैक्सीनेशन। अगर सही समय पर आप वैक्सीनेशन कर देते हैं, कुछ पैसों के लालच में, कुछ लापरवाही की वजह से अगर वैक्सीनेशन नहीं करते हैं तो साथियों सावधान हो जाएं, सतर्क हो जाएं। सात से आठ बकरियां इनकी अब तक डेथ हो चुकी है और लग, लगभग लगभग साथियों बकरियां काफ़ी अच्छी नस्ल की थी। ये बकरियां साथियों अभी लगभग छः से सात बकरियां इनकी बची हैं, क्योंकि हमें लेट पता पड़ पाया, इन्होंने हमें लेट बुलाया है, इसकी वजह से अब हम इनका treatment करने वाले हैं। तो आप अगर गोट फार्मिंग कर रहे हैं तो साथियों लालच एक बहुत ही बुरी बला है। अगर दो सौ, चार सौ या हज़ार आठ सौ रुपये की वैक्सीनेशन आती है तो साथियों पीपीआर, एंटोटॉक्सीमिया, ये दो तीन तरह की आपने वैक्सीन अपने फार्म में, अपने लॉट में साथियों अवश्य लगाएं, क्योंकि साथियों सात से आठ बकरियां की अगर आप कॉस्ट माने पंद्रह हज़ार से भी दस हज़ार से बकरियां आप लगाएंगे तो आठ बकरियां साथियों एक लाख प्लस की हो गई या अस्सी नब्बे हज़ार रुपये की हो गई, जो कि गोट फार्मर के लिए बहुत बड़ा नुकसान होता है, क्योंकि वो चराता है, दाना खिलाता है, उनके साथ मेहनत करता है और पूरी साल वेट करता है, फिर बच्चों को पालता है। ये उसकी मेहनत का फल है। अगर ऐसी सिचुएशन में आपके आपके उसमें ऐसा अकाल आ जाए, ऐसी साथियों मृत्यु होने लगे, ऐसी मोर्टेलिटी होने लगे, तो साथियों बहुत भारी नुकसान हो जाएगा। आप गोट फार्मर सफल नहीं बन पाएंगे। अगर गोट फार्मिंग कर भी रहे हैं तो साथियों आपका मन टूट जाएगा, क्योंकि नुकसान होने की वजह से हर किसी इंसान का मन टूट जाता है। इन चीज़ों का आपने बेसिकली ध्यान रखना है। साथियों अब हम जान लेते हैं कि पीपीआर में जो प्रैक्टिकली लक्षण आते हैं, प्रैक्टिकली जो symptoms आते हैं, उनका भी हमें पशुपालक भाइयों को पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। शुरुआत में साथियों तेज़ बुखार आता है, 105 106 बुखार आता है, नाक से साथियों डिस्चार्ज आने लगता है और आंखों से भी डिस्चार्ज आने लगता है, पानी टपक टपकने लगता है, बकरा रुआ फाड़ता है या बकरी रुआ फाड़ती है, तेज़ बुखार होता है और साथ ही साथ उसको दस्त लगते हैं। और दो दिन के बाद साथियों रात ही रात में बकरे या बकरियों के अंदर छाले बन जाते हैं, मुंह में बिल्कुल वाइट हो जाता है, जिसकी वजह से मुंह पकड़ने पर या म्यूकस साफ करने से कपड़े से तो साथियों बकरी को बहुत ज़्यादा दर्द होता है, बहुत ज़्यादा पेन होता है। ये प्रैक्टिकली हमने लक्षण इनको डायग्नोसिस करा है। लेकिन अब हम जान लेते हैं इनका प्रॉपर इलाज जो है हमें क्या करना है। देखिए अगर बकरी पीपीआर बीमारी से फुली आ गई है तो वहाँ पर हमें साथियों एक अच्छी क्वालिटी का अच्छी क्वालिटी का एंटीबायोटिक लगाना है। हमने जो एंटीबायोटिक लिया है वो है लिया है साथियों इंटासेफ टेजो साढ़े चार ग्राम में। इसमें सेफ्ट्रियाक्सोन सल्बैक्टम होता है। ये बहुत ही शानदार रिजल्ट इसका होता है। अगर मैं मोनोसेफ लगाता हूँ तो साथियों वहाँ पर इनकी इस बीमारी में कुछ काम नहीं होने वाला है। अगर आपको इस बीमारी में आईवी इंजेक्शन लगाना आता है, नस में इंजेक्शन लगाना आता है, तो साथियों आप इस बीमारी से थोड़ा निजात पा सकेंगे। जो कि मैंने प्रैक्टिकली साथियों जो इनकी छः से सात बकरियां हैं वो प्रॉपर साथियों दवा लगा के उनकी जान बचाई गई है। और साथियों यहाँ पर इंटासेफ जो टैजो है ये साढ़े चार ग्राम का होता है। पचास किलो बॉडी वेट पर या चालीस किलो बॉडी वेट पर हमें वन ग्राम डाइल्यूट करके विथ डिस्टिल वाटर में डाइल्यूट करके तीन एम एल डिस्टिल वाटर आप ले लें और उसको अच्छी तरह डाइल्यूट करके साथियों चाहे तो आप ईयर when में लगाएं, चाहे साथियों उसको नेक की वैन में लगाएं, दोनों तरह से लगा सकते हैं। लेकिन मैंने जितनी भी बकरियों को आईवी लगाया साथियों वो कान में ही लगाया। कान में नसें बहुत अच्छी होती हैं और फुली साथियों बकरी अच्छे से लगवा लेती हैं। इंटासेप्ट है जो आपने सुबह शाम दिन में दो बार रिपीट करना है और ऐसे ही लगातार तीन दिन तक हमें अगर बकरी पीपीआर बीमारी से ग्रसित है, पीपीआर है उसको, तो आप आईवी इंजेक्शन इंटासेप्ट टेजो साढ़े चार ग्राम का आता है। अगर 500 सौ एमजी में भी आपको इंटासेप्ट टेजो मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पर अवेलेबल ना होने की वजह से मैंने इंटासेप्ट टेजो लिया है। 105 फीवर है जिसको भी मैंने नोट करा है, 104 है किसी को, 105 है किसी को, 106 है। वहाँ पर मैंने मेलोक्सिकैम पैरासीटामोल लिया है। अगर प्रेगनेंसी है तो साथियों दोनों ही इंजेक्शन ये बिल्कुल सेफ हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर मैं यहाँ पर डीसी इंजेक्शन का यूज़ करता, डीसी भी बहुत उसका शानदार रिजल्ट है, तो साथियों वो प्रेगनेंसी सेफ नहीं है। हालांकि इनकी सारी बकरियाँ प्रेग्नेंट हैं, कुछ जो एडल्ट हैं वो प्रेग्नेंट नहीं है, लेकिन साथियों मैंने सभी की डोज इंटरसेप्ट टेजो से ही बनाई है, क्योंकि ये फीवर को भी तोड़ेगा, जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, जो बैक्टीरिया की वजह से जो वायरस आया साथियों उसको भी डिस्ट्रॉय करेगा, और बकरी के जो जख्म है मुंह में वो भी साथियों ठीक हो जाएगी।
तो इस तरह से आपने साथियों इलाज करना है। तो दो एम एल मैंने प्रति बकरी को मेलोक्सिकैम पैरासीटामोल दिया है और साथ में दो एम एल मैंने एविल दिया है, जो इन्फेक्शन के लिए, वायरल इन्फेक्शन के लिए साथियों काम करेगा। और साथियों मैंने आपने इसमें अगर कोई बकरी प्रेग्नेंट नहीं है तो वहाँ पर आप डेक्सा ज़रूर लगाएं। तो जो बकरी प्रेग्नेंट नहीं है वहाँ वहाँ पर मैंने एक एम एल डेक्सा दिया है। अगर प्रेग्नेंट है तो आप डेक्सा नहीं लगाएं, इससे साथियों प्रेगनेंसी में खतरा हो सकता है। तो इन चीज़ों का बेसिकली ध्यान रखें। आगे मैं आपको दिखाऊंगा कि बकरियों को जो रिपीट मैंने दवा करी है, पहले ही ऑलरेडी मैं इनको आई में आई we injection लगा चुका हूँ इंटरसेप्ट एजो। और साथियों आई इंटरसेप्ट एजो का बहुत ही शानदार रिजल्ट है पीपीआर में। आप साथियों अगर नज़दीकी डॉक्टर हैं तो उससे परामर्श करके साथियों इस बीमारी का इलाज कराएं। अगर आपको आईवी इंजेक्शन लगाना आता है तो आप खुद ही कर सकते हैं, लेकिन जितना हो सके अपने नज़दीकी डॉक्टर से तुरंत कंसल्ट करें, उनके symptoms के बारे में बताएं। अब यहाँ पर मैं कुछ सावधानियों के बारे में बात कर लेता हूँ। अगर ये बीमारी आपके बाड़े में आ चुकी है, जो बकरे या बकरियां बीमारी से ग्रसित हैं और जो स्वस्थ है उनको तुरंत साथियों लॉट से अलग कर देना चाहिए, उनका खान पीन अलग कर देना चाहिए और तुरंत बाड़े में या लॉट में साथियों छिड़काव करना चाहिए कलई का। ये देख सकते हैं, ये दूसरे भाई जो हमारे हैं साथ में, उनके बकरों के या बकरियों के साथियों इस तरह के झाग आ रहे हैं, मुँह से झाग भी आते हैं साथियों। यहाँ पर आपने क्या काम करना है, अब इसके जो मुंह में छाले हैं, एक ग्लिप्स पहन के सुहागा आता है पंसारी के यहाँ से, उसको हल्का सा तेल में फ्राई करके बकरी को सुबह शाम ग्लिप्स की सहायता से उसके मुंह में लगाना है। और जो मुंह में वाले डालने वाली दवा है वो साथियों आती है ऑक्सी टेट्रासाइक्लिन, दो एम एल सुबह दो एम एल शाम। इस तरह से आपने बकरी के मुंह में डालनी है। तो जो भी छाले हैं, जो भी जख्म है साथियों, वो जल्द से जल्द रिकवर हो जाएंगे और बकरियां साथियों चारा खाने लगेंगी। आगे आपको नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा कि बकरियां ठीक हो गई हैं, चारा भी खा रही हैं वो, और साथियों नॉर्मल भी हो चुकी हैं। साथियों आठ से दस बकरियों का जो मरने का जो खतरा रहता है वो पशुपालक को बहुत ज़्यादा रहता है। अगर शायद इनको पहले पता पड़ जाता कि डॉक्टर के बारे में, अच्छे से अच्छे डॉक्टर के बारे में, तो साथियों इनकी बकरियां नहीं मरती, या ये पहले से इलाज करा लेते तो बकरियां नहीं मरती। तो इन चीज़ों का बेसिकली ध्यान रखें, कभी भी लापरवाही नहीं करें अगर इस तरह, अगर इस तरह के symptoms आ रहे हैं। ये देख सकते हैं, अब मैं आईवी इसको इंजेक्शन रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि साथियों वीडियो बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाती है। अगर मैं सभी की बकरियों के आईवी इंजेक्शन लगाता या सभी की वीडियो बनाता तो साथियों बहुत ज़्यादा डाटा हो जाता, बहुत बड़ी वीडियो हो जाती। तो मैं जितना हो सकता है कि मैं बकरियों की वीडियो लॉन्ग नहीं करता हूँ, छोटी बनाता हूँ कि जिससे मेरी ऑडियंस को, मेरे परिवार को अच्छे से अच्छा इलाज मिल जाए, उनको इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो इस इस चीज़ का आप बेसिकली ध्यान रखें और अपने हाथों को भी प्रोटेक्ट रखें इस इन्फेक्शन से, क्योंकि साथियों ये वायरस है एक तरह का, इससे आपको भी बचना है।
और यहाँ पर जो मैं बात करूँ, जो इनके मुंह से म्यूकस आ रहा है, जो सांस ले रही हैं, करा रही हैं साथियों, उसके लिए आपने लिप्टिस के जो पत्ते आते हैं, जो लिप्टिस के पत्ते आते हैं, उनको रात जब अंधेरा हो जाए उनको किसी उपलों पे या आग जलाकर उसका एक कमरे में धुआं करें। इससे क्या होगा कि बकरों में जो इन्फेक्शन है, जो फेफड़ों में इन्फेक्शन है, ऑक्सीजन लेवल कम है, उसको सही करेगा, बलगम जो भरा हुआ है उसको भी ठीक करेगा और बाहर निकालेगा। ये धुनी आपने लगातार तीन से चार दिनों तक देनी है, जिससे कि आपके बकरे और बकरियां बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। अगर ये नहीं करना चाहते हैं तो साथियों आप उसके लिए भाप भी लगवा सकते हैं। अगर किसी बकरे को ज़्यादा प्रॉब्लम है तो आप वहाँ पर उसको भाप भी लगवा सकते हैं। तो इस तरह तो साथियों मैंने इलाज करा है और इनकी बकरियां साथियों कुछ हद तक ठीक हो गई हैं। और साथियों जो ऑलरेडी बकरियां मर चुकी थी वो साथियों मर गई हैं, लेकिन यहाँ पर हमारा प्रयास है, हमारी मेहनत है साथियों कि इनकी बकरियों को बचाया जाए। देखिए साथियों कोई भी चीज़ है, सब चीज़ पैसा नहीं होती है, क्योंकि कुछ काम हमें एक्सपीरियंस, नॉलेज और साथियों हमें मेहनत से करना चाहिए, जिससे कि हमें अच्छे परिणाम मिले, अच्छे साथियों रिजल्ट मिले। इससे हमें अपने ऊपर काम करना पड़ेगा। ये देख सकते हैं इन बकरियों को मैं दोबारा दवा रिपीट कर रहा हूँ, इंजेक्शन लगा रहा हूँ। अब बकरियों की पहले से ज़्यादा बहुत ज़्यादा नॉर्मल स्थिति है। अगर आप, आप अब आपको मैं नेक्स्ट क्लिप में दिखाऊंगा कि बकरियां दूसरे दिन चारा भी खाने लगी हैं।